Hello everyone, welcome to another new video of top 500 MCQ of the Code of Civil Procedure 1908। देखिए ये जो CPC का है नाइनटीन्थ वीडियो है। अगर आपने प्रीवियस वीडियोस नहीं देखे उन सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ से जाके आप वो वीडियोस देख सकते हैं। और वीडियोस की जो पीडीएफ फाइल है वो पहले ही जो है telegram group में उपलब्ध करा दी गई है, तो telegram group को भी ज्वाइन करने का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ से जाके आप telegram group को ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए इसी के साथ वीडियो स्टार्ट करते हैं without wasting our time, let get started. Come to our question. A caveat under the Code of Civil Procedure 1908 may be lodged when any. देखिए जो कैविएट है वो CPC में लॉग्ड की जा सकती है, दाखिल की जा सकती है कब? तो देखिए कैविएट का जो प्रोविजन प्रोवाइड किया गया है वो सेक्शन 148 ए में प्रोवाइड किया गया, पहली चीज़। और ये कब आया था? ये इफेक्ट हुआ था फर्स्ट फरवरी 1977 को, ठीक है। तो फर्स्ट फरवरी 1977 को जो है कैविएट इन्फोर्स हुआ, यानी सेक्शन 148 ए CPC में इन्फोर्स लागू किया गया। अब आते हैं बात की इसका ड्यूरेशन कितना होता है। जो कैविएट का ड्यूरेशन होता है 90 डेज, ठीक है। तो 90 डेज जो है वो कैविएट का ड्यूरेशन होता है। और यहाँ पूछा गया है may be lodged when any, कब लागू की जा सकती है। तो देखिए जो कैविएट है वो लागू की जा सकती है किसी सूट या कार्रवाई, यानी सूट और प्रोसीडिंग इज इंस्टीट्यूटेड और अबाउट टू बी इंस्टीट्यूटेड, या तो देखिए कोई वाद या कोई कार्रवाई है वो दाखिल की जा चुकी है या की जानी है, तो इस परिस्थिति में जो है सूचना दी जाएगी जो भी कैविएटर होगा उसको। तो यहाँ पर नोटिस उसका ड्यूरेशन कितना रहेगा, 90 डेज का रहेगा। तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Lodging of caveat under section 148 A of CPC. So देखिए सीधा सा आंसर यहाँ पे entitle the caveator to receive notice of the application. तो बिल्कुल यहाँ पर जो एप्लीकेशन है, जो आवेदन किया गया है, उसका नोटिस रिसीव करने के लिए कैविएटर एंटाइटल हो जाएगा, योग्य हो जाएगा, ठीक है। सो आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन ए। और इसका ड्यूरेशन कितना रहेगा याद रखिए, ये अक्सर पूछा जाता है, 90 डेज। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Under which section of Code of Civil Procedure inherent power of the court has been provided. देखिए इनहेरेंट जो पा, पावर है कोर्ट की वो प्रोवाइड की गई है, कहाँ पे की गई है, सेक्शन 151 में। तो 151 जो है वो डील करता है inherent power of the court. अब देखिए इनहेरेंट पावर से रिलेटेड एक बहुत ही इंपॉर्टेंट केस है जिसको हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। केस का नाम है मनोहर लाल, मनोहर लाल वर्सेस सेठ हीरा लाल, सेठ हीरा लाल।
अब इसका जो साइटेशन है वो है ए I R 1962, ये 1962 का बाद है। अब इसमें देखिए बताया क्या गया, इस केस में बताया गया है the inherent power of are inherent in the court itself, यानी ये इनहेरेंट यानी अंतर्निहित शक्तियाँ हैं वो न्यायालय में अंतर्विष्ट हैं, अपने आप से उसमें समाहित हैं, और and not have been confirm by the court, और ये किसी अधिनियम के द्वारा या CPC के द्वारा नहीं दी गई, ये न्यायालय में पहले से ही अंतर्निहित हैं। ठीक है, तो ये चीज़ बताई गई है Manohar Lal versus Seth Hira Lal, most important case है। अगर in inherent power of the court के मैटर में लिखने के लिए आता है क्वेश्चन तो आप ये केस जरूर वहां पर लिखिए, पहली चीज। दूसरी चीज कहता है these powers are independent and of addition of any other power, यानी ये जो पावर्स हैं वो इंडिपेंडेंट है, स्वतंत्र हैं किसी अन्य पावर यानी जो शक्तियां न्यायालय को प्रदत्त की गई है उनके सिवाय। ठीक है, तो ये चीज़ आती है। अब हम बात करते हैं कि जो इनहेरेंट पावर है वो किस लिए, किस उपयोग के लिए, किस लिए वहाँ पर दी गई है। तो सबसे पहले तो जो फर्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यानी it may necessary for ends of justice, यानी सिक्योर करता है एंड्स ऑफ जस्टिस। पहली चीज एंड्स ऑफ जस्टिस को सिक्योर करने के लिए। और दूसरा क्या है, टू प्रिवेंट, यहां पर देखिए प्रिवेंट करेगा, prevent abuse of the process of the court, process of the court. ठीक है, तो इसी कारण से जो है, यानी ये जो इनहेरेंट पावर दी गई है ये न्याय के उद्देश्यों के लिए और न्याय की, न्यायालय की जो आदेशिका के दुरुपयोग के निवारण करने के लिए जो है इनहेरेंट पावर दिया गया है, यानी न्याय के उद्देश्य हैं उसको सिक्योर करने के लिए और जो न्यायालय की जो आदेशिका है उसका दुरुपयोग ना हो, यानी उसको प्रिवेंट करने के लिए, ठीक है। तो इन यही कारण जो है इसको इनहेरेंट पावर को यहाँ पर लाने की। तो ठीक है, इनहेरेंट पावर जो प्रोवाइड की गई है सेक्शन 151 में दी है। 152 क्या कहता है, 152 कहता है अमेंडमेंट ऑफ जजमेंट डिक्री और जो ऑर्डर, यानी अमेंडमेंट की बात की गई है यहाँ पर, जजमेंट डिक्री और ऑर्डर की बात 152 में बात की है। ठीक है, तो बाकी 153 जो है वो डील किस चीज़ से करता है, तो 153 जो है वो डील करता है जनरल पावर ऑफ अमेंडमेंट। ठीक है, अब आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Inherent power may be used by the court for, देखिए इनहेरेंट पावर जो है वो न्यायालय द्वारा यूज की जा सकती है to meet ends of justice, and second है, तो बिल्कुल ये स्टेटमेंट ठीक है, एंड्स ऑफ जस्टिस के लिए, और सेकंड है to prevent abuse process of the court, तो बिल्कुल न्यायालय की जो प्रक्रिया है उसको एब्यूज प्रोसेस है उसको रोकने के लिए जो है यहाँ पर इनहेरेंट पावर यूज की जाती है। सो ये दोनों स्टेटमेंट सही है, A and B. So answer हो जाएगा option C, both A and B. Next question पे आते हैं। Under section 151 of civil procedure code Inherent power can be exercise by the, देखिए इनहेरेंट पावर जो है, अगर हम सेक्शन 151 पढ़ते हैं तो वहाँ पर क्लियर दिया हुआ है, nothing in this court shall be deemed to limit and otherwise the inherent power of court, court शब्द का प्रयोग किया है, ठीक है। To make a such process may be necessary for the end of justice and to prevent the abuse process of court. तो कोर्ट शब्द में यहाँ पर supreme court, high court, district court, तो ये तीनों ही आ जाते हैं। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा any court. So answer here option D. Come to the next question. Inherent power confirmed under section 151 of the Code of Civil Procedure 1908 may be exercised by the. So clear है यहाँ पर, it may be exercised by the Supreme Court, High Court, District Court as well as by any civil court. So बिल्कुल यहाँ पर कोर्ट शब्द का प्रयोग किया गया है सेक्शन जो है 151 CPC में, तो इसमें सभी इंक्लूड होते हैं। सो आंसर यहाँ पर ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Under the inherent power of the, of the civil court it can be pass order, यानी जो है सिविल CPC के जो सेक्शन 151 में जो इनहेरेंट पावर दी गई सिविल कोर्ट को, वो पास की जा सकती है। कब की जा सकती है, तो उसी के संबंधित क्वेश्चन है यहाँ पर। So necessary for ends of justice, ठीक है। तो पहला तो ये कब दाखिल की जा सकती, मतलब कब जारी की जा सकती है, तो न्याय के उद्देश्यों को पूरा करने के लिए, ठीक है, necessary for ends of justice. दूसरा है to prevent the abuse the process of court, यानी पहला तो न्याय के उद्देश्यों के लिए या न्याय की आदेशिका के दुरुपयोग का निवारण करने के लिए, ठीक है। तो इन दोनों ही के लिए यहाँ पर जो है इनहेरेंट पावर का उपयोग हो सकता है। सो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। The clerical and arithmetical mistake in judgments order etcetera can be corrected by, यानी अगर देखिए क्लैरिकल और अर्थमेटिक मिस्टेक्स हो जाती हैं अगर जजमेंट में, तो उसको करेक्ट किया जा सकता है। तो उसको देखिए कहाँ करेक्ट किया जा सकता है, तो इसके लिए जो प्रोविजन दिया गया है वो दिया है सेक्शन 152 में। सेक्शन 152 कहता है अमेंडमेंट ऑफ जजमेंट, डिक्री और ऑर्डर। तो इसमें कौन कौन से किस किस ग्राउंड पे अमेंडमेंट किया जा सकते हैं, यानी अर्थमेटिकल मिस्टेक हो जाती है या कोई क्लरिकल मिस्टेक हो जाती है, तो उस परिस्थिति में यहाँ पर अमेंडमेंट किया जा सकता है। सो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। और ऐसा ही सेम प्रोविजन सीआरपीसी में कहाँ दिया है, तो वो दिया गया है सेक्शन 362 ऑफ सीआरपीसी, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, the power of a court to correct clerical और अर्थमेटिकल मिस्टेक इन जजमेंट, डिक्री और ऑर्डर। तो बिल्कुल यहाँ पर मे कब कब हो सकता है, may at any time by the court of its own motion, अपने स्वयं के यानी स्व विवेक से न्यायालय कर सकता है, यानी सो मोटो भी कर सकता है। और may at any time exercise on application, और पक्षकारों के जो है आवेदन पर भी यहाँ पर किया जा सकता है बाय एनी पार्टी। देखिए यहाँ कोई भी पक्षकार हो सकता है, सो, तो पक्षकारों के आवेदन पे भी हो सकता है और ओन मोशन भी न्यायालय कर सकता है। तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
Who has right to make an application for amendment of judgment और ऑर्डर अंडर सेक्शन 152। तो 152 अभी उन्होंने देखा था कि अमेंडमेंट ऑफ जजमेंट, ऑर्डर और डिक्री के बारे में बात की गई है। किस तरह की मिस्टेक्स यहाँ सही की जाती हैं, क्लरिकल और अर्थमेटिकल मिस्टेक्स सही होती हैं। और कौन इसके लिए एप्लीकेशन कर सकता है, तो देखिए एप्लीकेशन यहाँ पर एनी पार्टी यानी कोई भी पक्षकार कर सकता है। सो आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Section 152 of CPC empower the court to amend judgment, decree और order in respect of. So किस मामले में जो है न्यायालय को सेक्शन 154 जो है एम्पावर करता है जजमेंट और डिक्री को अमेंडमेंट करने की। सो बिल्कुल यहाँ पर क्लरिकल और अर्थमेटिकल मिस्टेक्स जो हैं इसको सही करने की शक्ति न्यायालय को यहाँ पर दी गई है। साथ ही साथ एक्सीडेंटल स्लिप हो जाता है या ओमिशन कोई हो रही है, उस परिस्थिति में भी जो है कोई शब्द छूट जा रहा है, उस शब्द इन सब का भी करेक्शन करने की शक्ति यहाँ पर दी गई है। सो क्लियरली आंसर हो जाएगा option C, both A and B. Come to the next question. General power to amend any error और defect in any proceeding in a suit vests in the court by virtue of. देखिए जनरल पावर ऑफ अमेंडमेंट जो है अमेंड करने की वो न्यायालय को कहाँ दी है? So it is provided in section 153 of CPC. So clearly यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा। Come to the next question. Which of the following deal with the power to amend decree और order where appeal is summarily dismissed in the court of civil procedure. देखिए यहाँ पर पूछा गया है कि सिविल प्रोसीजर कोड में निम्नलिखित में से किस सेक्शन में जो है न्यायालय को पावर दी गई जहां वो अपील को समरली डिसमिस करता है तो वहां पर डिक्री और जो ऑर्डर हुआ है उसको अमेंड करने की शक्ति कहाँ पे है। तो डिक्री और अमेंड करने की शक्ति जो है ऐसे केस में जहां पर अपील समरली डिसमिस की गई है वो प्रोवाइड की है सेक्शन 153 ए में। सो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Which of the following section of the code of civil procedure provide for trial in open court where public may have access. यहाँ देखिए पूछा गया है कि निम्नलिखित में से जो है किस सेक्शन में CPC के ट्रायल जो है वो ऐसे न्यायालय में, खुले न्यायालय में होगी जहाँ पर पब्लिक जो है आम जनता आसानी से पहुँच सके। तो देखिए जो इसका प्रोविजन दिया है वो दिया है सेक्शन 153 बी। सेक्शन 153 बी जो है वो डील करता है the place of trial deem to be open court. Open court और कोर्ट कैसे होंगे? ओपन। ठीक है, तो ओपन कोर्ट का प्रोविजन सेक्शन 153 बी में दिया गया है। सो यहाँ पर आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। जबकि CPC में, सॉरी सीआरपीसी में सेम प्रोविजन ओपन कोर्ट का जो है वो दिया है सेक्शन 327 में। 327 है वो डील करता है ओपन कोर्ट से। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Under the provision of code of civil procedure the court has no inherent jurisdiction. देखिए यहाँ पूछा गया है कि निम्नलिखित में से CPC के किस उपबंध में कोर्ट यानी न्यायालय को जो है इनहेरेंट जुडिक्शन की पावर नहीं है। तो किस मामले में नहीं है? तो देखिए यहाँ पर दिया है to restore a suit dismiss for non payment of court fees, यानी अगर कोई कोर्ट फीस जो है ना देने के कारण सूट डिसमिस हो गया तो उस सूट को रिस्टोर करने की शक्ति के मामले में जो है कोर्ट इनहेरेंट पावर यूज कर सकता है। तो ये बिल्कुल गलत है। यहाँ पर जो है न्यायालय ऐसी परिस्थिति में जो है इनहेरेंट पावर यूज़ नहीं कर सकता है। यानी अगर कोई कोर्ट फीस ना देने की वजह से सूट डिसमिस हो गया है तो वहाँ पर उसको रिस्टोर करने की शक्ति जो इनहेरेंट पावर में नहीं दी है। नेक्स्ट देखते हैं, to restore an election petition dismissed for default. कोई इलेक्शन पिटीशन है वो डिसमिस्ड हो गई डिफॉल्ट होने से ना, तो ऐसी परिस्थिति में उसको भी रिस्टोर करने की शक्ति इनहेरेंट पावर में नहीं उपयोग की जा सकती है। नेक्स्ट देखते हैं, to consolidate suit based on different claims. अगर कोई डिफरेंट क्लेम्स पर आधारित कोई वाद है उसको एक साथ इकट्ठा करना है, उसे जोड़ना है, तो उसे जोड़ने की शक्ति भी इनहेरेंट पावर के थ्रू नहीं दी गई है। तो इन सभी मामले में जो है कोर्ट इनहेरेंट पावर यूज नहीं कर सकता है। सो आंसर यहाँ पर हो जाएगा option D, all the above. Next question पे आते हैं, when proper court fees is not paid by the plaintiff the court shall. जब कोई प्रॉपर कोर्ट फीस प्लेंटिफ के द्वारा यानी वादी के द्वारा नहीं दी जाती है तो कोर्ट क्या कर सकता है? तो ऐसी परिस्थिति में court shall grant time to the plaintiff to pay a deficit court fees, यानी जो कोर्ट फीस रह गई है, छूटी है, उस कोर्ट फीस को जमा करने के लिए प्लेंटिफ को टाइम दे सकता है। तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी। इसी के साथ इस वीडियो को हम लोग समाप्त करते हैं। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, साथ ही साथ जो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। और इसके बाद जो अब जो वीडियो आएंगे वो सभी वीडियोस में जो है हम लोग CPC के ऑर्डर्स और जो है उसके साथ साथ रूल्स को डिस्कस करेंगे। इसी के साथ जो हमारे सेक्शंस के प्रोविजन है वो अब हम ख़त्म हो जाते हैं। अब एक लॉन्ग वीडियो आएगा जिसमें हम सभी वीडियोस को मर्ज करके एक वीडियो बनाएंगे जिसमें कि सिर्फ सेक्शंस के प्रोविजंस के ही क्वेश्चंस होंगे और उसके बाद जो है हम लोग ऑर्डर शुरू करेंगे। ठीक है, thank you for watching Indian judicial.